आज हम आपको बताएंगी कि व्याक्राड क्या है इसकी परिभासा क्या है हिंदी में व्याक्राड का क्या महत्य है व्याक्राड परिभाशा व्याक्राड वह विद्या है वह कला है जिसके माध्यम से किसी भासा को सुधुरूप में बोलते लिखते एवं समझते हैं व्याक्र कहते हैं अब यहां इस परिभासा को समझ लीजिए सिर्फ परिभासा पढ़ना ही या लिखना हमारा मतलब नहीं होना चाहिए हमारा उद्दिश्य उसको समझना होना चाहिए तो यहां पर जो व्याकरण की परिभासा है इसने कहा है कि व्याकरण जो सब्द हम इसके लिए यूज करते हैं ये वैसी विद्या है वैसी कला है जिसके माध्यम से हम किसी भी भासा का ज्यान करते हैं जब हम उस भासा को पढ़ते हैं उसके पढ़ने के क्या नियम होने चाहिए हम उस भासा को जो लिखते हैं उसके लिखने के क्या नियम होने चाहिए क्या काइदे होने चाहिए या उस भासा को जो हम बोलते हैं तो पढ़ने लिखने बोलने या समझने के लिए हम जिन न्यामों का प्रियोग करते हैं उन्यामों का ही जो पूरा रूप होता है उसी को हम व्याकरण कहते हैं विद्धार्टियों आपको ये समझ आ गया होगा अब इसके साथ एक और पॉइंट आता है व्याकरण के अंग व्याकरण के कितने भाग होते हैं यानि हम किसी भी भासा के व्याकरण को कितने भागों में बाट कर पढ़ सकते हैं व्याकरण के चार भाग होते हैं चलिए वो चार भाग कौन-कौन से हैं, वर्ण, सब्द, पद, वाक्य, कहें कहीं, बहुत सारी किताबों में इसके तीनंग दिये हैं, तीनंग हैं, वर्ण, सब्द, वाक्य, ध्यान दखिएगा यहां पर वर्ड सब्द जो ये दोनों है ये हैं तो एक ही चीज है इसके लिए वर्ड ध्वनी ध्वनी वर्ड का मोखिक रूप है वर्ड ध्वनी का लिखित रूप है हिंदी वर्ड माला में जो वर्ड है वो दो प्रकार के हैं जिने हम स्वार और व्यांजन कहते हैं अब आता है सब्द वर्डों को यानि दो या दोशे अधिक वर्डों को हम जब एक साथ मिलाते हैं और उनमें साथा कार्थ निकलता है तो वही हमारा सब्द कहलाता है तो उसी को हम सब्द कहते हैं अब हमें इतना तो पता चल गया कि सार्थक यानि जो हमारे वाण है उनका जो सार्थक अर्थ निकलता है वो सब्द कहलाता है अब इस सब्द के अंदर आते कौन-कौन से हैं जब हम सब्द के भेद पढ़ते हैं तो आते हैं इतिहास के आधार पर, स्रोट के आधार पर, जिसमें हम पढ़ते हैं देशर सब्थ, विदेशर सब्थ, तत्समसथ, तद्वफसथ, संकरसथ, फिर हमारा दूसरा आता है रचना या बनावट के आधार पर, अब हम पढ़ते हैं वे तीन प्रकार के हो जाते हैं जिसमें हमारा आता है रूर सब्द, यौगिक सब्द और यौगरूर सब्द खिर हमारा तीसरा आता है अर्थ के आधार पर जो सब्द में ही हैं तो अर्थ के आधार पर जैसे पर्यायवाची समान आर्थक सब्द इसके बाद आता है विप्रीत आर्थक सब्द विप्रीत आर्थ रखने वाले सब्द इसके बाद अनेक आर्थक सब्द या वैसे सब्द जिनका आर्थ अनेक हो तो ये हमारे अर्थ के याधार पर सब्द होते हैं इसके बाद कुछ सब्द ऐसे होते हैं जो पद का रूप ले लेते हैं अब तीसरा इसको समझते हैं ये पद सब्द ही होते हैं जैसे सपुच करो हमने यहाँ पर लिखा लड़का या आम लिखा या लिखा जाता इस तरह से हमने तीन चार सब्द ले लिए अब हम इनको सिंगल सिंगल देखते हैं तो ये सब्द कहलाते हैं लेकिन अगर हम इन सब्दों को एक जगे प्रियोग करें वह वाक्य बन जाते हैं वाक्य में जब हम इनको प्रियोग करते हैं जैसे मान लो हमने कहा लड़का आम खाता है हमने वाक्य प्रियोग किया है और इस वाक्य प्रियोग करने के बाद यहां पर जो हमारा लड़का सब्द आया है अब ये सब्द न रहकर क्या कहलाता है पद कहलाता है यानि अब इस कुंसी है इसको यह पद भी है संध्या की तो हम इसको संध्या कह सकते हैं वाक्य में यह करता के स्थान पर प्रियोग हो रहा है इसकी करता की पद भी हो गई इसमें एक वचन है इसमें लिंग पुल्डिंग है तो वह इस तरह से इसको पद मिले हैं तो यह पद पद कहलाते है अब हम वाक्य की बात करते हैं पहले हमने वाड़ पढ़ा, सब्द पढ़ा, पद पढ़ा अब हम पढ़ते हैं वाक्य अब इन सब्दों को हम जोड़ कर पढ़ते हैं तो हम वाक्य की परिभासा रखते हैं कि जब हम कई सारे सब्दों को मिलाकर एक सार्थक अर्थ प्रदान करते हैं तो वो हमारा वाक्य कहलाता है सार्थक अर्थ का मतलब होता है जब किसी बात का कोई अर्थ न हो यानि कोई अर्थ न निकलता हो वही हमारा सार्थक सब्द कहलाता है जैसे हमने कहा कि मोहन घर जाता है तो इस वाके का सार्थक अर्थ ये निकलता है जो मोहन नाम का व्यत्ती है ना वो अपने घर जा रहा है इसका मतलब जो पीछे निकलना है उसी को हम सार्थक अर्थ कहते हैं तो जब हम दो या दोशे अधिक सार्थक सब्दों को जोड़कर एक सार्थ लिखते हैं और उनका कोई सार्थक अर्थ निकलता है या पूर्ण भाव आता है उसी को हम वाक्य कहते हैं वाक्य भासा की सबसे बड़ी एकाई है एक प्रश्न हमारा ये वन जाता है कि वाक्य भासा की कौन सी एकाई है तो वाक्य भासा की सबसे बड़ी एकाई है धन्यवाद